दोस्तो लोबान या लोबान की दूबबती तो आपने जरूर जलाई होगी लेकिन क्या आप जानते हैं कि पेड़ से निकलने वाला यह राल यूक्त गोंद हमारी सिहत के लिए भी काफी फायदे मन्द होता है नमस्कार दोस्तो स्वागत है आपका फिट वर्ड हेल्थ केर में और आज हम जानेंगे लोबान का परीचे एवम औशदिये गुणों के बारे में लोबान की दो ब्रजातिया पाई जाती है जिनका बॉटनिकल नाम आपको स्क्रीन पर शो हो रहा है इसके अलावा इसको अलग-अलग भाशाओं में अलग-अलग नामों से जाना जाता है लोबान के वरक्ष, थाईलेंड, जावा और सुमातरा में पाये जाते हैं इसके वरक्ष की छाल में चीरा लगाने से गोंद प्राप्त होता है जिसको लोबान कहते हैं इसकी तासीर गरम होती है और इसका सुआद कुछ कड़वा एवं गंद हलकी होती है यह गरम होने के कारण पित वर्दक होता है और फेफडों से संबंदे समसियाओं में पिरियोग किया जाता है पुरानी खासी में बदाम तथा गुंद के साथ आदा गिराम की मातरा में इसको दिन में दो बार देने से कफ बहार निकल जाता है और समसियाओं में फाइदा मिलता है एवं दर्द भी ठीक हो जाता है तोचा के लिए लोबान गुंकारी होता है इस समसियाँ में भी भारी रूप से इसका प्रियोग किया जाता है इसका तेल या लेप भारी रूप से प्रियोग करने से तोचा रोग एवं घाव की समसियाँ को सही होने में मदद मिलती है लोबान का प्रियोग, मुतर समंदे समस्याएं, सेक्सूल प्रॉबलम, गरबाशे की सूजन, एवं बुखार की समस्या में भी परभावशाली होता है लोबान आपको ऑनलाइन और ओफलाइन असानी से मिल जाएगा आप उसका प्रियोग कर सकते हैं इसका सेवन आप एक दिन में आदे से 1 गराम की मातरा में कर सकते हैं इसके अलावा इसके सत्व का सेवन भी 100 mg से 120 mg की मातरा में प्रते दिन किया जाता है तो आज के लिए इतना ही, अगर आपको कुई सवाल है, तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं अगर आपको ये वीडियो पसंद आईयो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और अगर पसंद ना आईयो तो इस वीडियो को डिसलाइक करें और अपना सुझाव हमको कमेंट सेक्शन में बताएं ऐसी ही सेहत और आयर्वेस से जुड़ी जानकारी जानने के लिए Fit World Healthcare को सस्क्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं ताकि जब भी नई वीडियो अपलोड हो आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए तो मिलते हैं आपसे फिर किसी फायदे मन जानकारी के साथ धन्यवाद